नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Narayan Sir Classes के इस नए वीडियो में। चैप्टर 13 का भाग 5 तक हमने बता दिया है और भाग 5 में हमने बताया है पर्यावरण के जैविक घटक के बारे में, और वहाँ से आगे के टॉपिक आज के वीडियो में हम कंप्लीट करेंगे। तो बने रहिए हमारे इस चैनल पर, और अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा, ऑल नोटिफिकेशन सेट कर लीजिएगा और इसे अपने मित्रों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। और आज का पहला टॉपिक होगा इस चैप्टर का, वो है समष्टि यानी कि Population. समष्टि यानी कि Population समझना है समष्टि है क्या। तो किसी भी एक जीव जाति के आबादी का यानी कि उसके समूह को, किसी भी एक जीव जाति के समूहों को, सदस्यों के समूहों को बोला जाता है समष्टि। किसी जाति के सदस्यों के समूहों को क्या कहते हैं तो समष्टि कहते हैं। कोई भी जीव जाति हो, जैसे कि मानव, तो मानव, एक मानव को लिया जाए, एक सदस्य, मानव जाति के एक सदस्य को लिया जाए तो उसे व्यष्टि कहेंगे, यानी कि इंडिविजुअल बोला जाएगा, व्यष्टि, इंडिविजुअल। एक मानव को यदि हम यहाँ पे ले रहे हैं तो ये क्या है, व्यष्टि है। लेकिन मानव का समूह, तो वहाँ पे एक ही जाति है मानव, और उसके समूह है यानी कि उसकी Population है, और उसे बोला जाएगा समष्टि। जैसे कि बहुत सारे मानव है यहाँ पे, बहुत सारे मानव, तो इस मानव के समूहों को बोला जाएगा क्या चीज, तो समष्टि। ये मानव का समूह है, ठीक है ना। तो ये है मानव की समष्टि, मानव की समष्टि। उसी तरह से बकरी की समष्टि है, अलग हो जाएगी। उसी तरह से गेहूं के खेत में सारे गेहूं के पौधे होते हैं तो गेहूं की समष्टि हो जाएगा। और उसी तरह से बहुत सारे जीव हैं और उस किसी भी एक जाति के जो सदस्य हैं, समूह है, उसी को बोला जाता है समष्टि। जैसे कि यहाँ पे मानव जाति की समष्टि है, गेहूं के खेत में गेहूं की समष्टि हो जाएगी। तो ये चीज़ है यहाँ पे। और ये जो व्यष्टि है समष्टि से भिन्न है, मतलब क्या, तो व्यष्टि से समष्टि बना है और समष्टि की अपनी विशेषताएं हैं जो कि वो व्यष्टि की विशेषताएं नहीं है। तो पृथ्वी पर जितने भी जीव हैं अलग-अलग जातियों में हैं और किसी एक जाति के समूह को बोला जाता है समष्टि। जैसे कि हमने यहाँ पे लिखा मानव, मानव के पूरे समूह को कहा जाएगा ये क्या है, मानव की समष्टि है, एक समष्टि है, एक आबादी है। लेकिन इसी में का किसी एक मानव की बात किया जाए तो है व्यष्टि। तो यहाँ पे समष्टि का मतलब समझ में आ गया होगा कि समष्टि का मतलब है कि किसी भी एक जाति के सदस्यों का समूह, मतलब कि बहुत सारे सदस्य। जैसे कि यहाँ पे मानव के बहुत सारे सदस्य, इसमें से किसी एक इंडिविजुअल की बात किया जाए तो उसे कहा जाता है व्यष्टि। और बहुत सारी समष्टियों का समूह को बोला जाता है समुदाय, यानी कि कम्युनिटी। यह चीज तो समुदाय, इसे बोला जाता है कम्युनिटी। इसके बारे में हमने पहले बात किया हुआ है। तो कम्युनिटी यानी कि समुदाय है क्या, तो समष्टियों का समूह है। बहुत सारी समष्टियां जुड़ करके बहुत सारी समष्टियों का समूह कहलाता है कम्युनिटी यानी कि समुदाय। जैसे कि हमारे आसपास बहुत सारे जीव जातियाँ रहती हैं, उनकी आबादी रहती है। जैसे कि मानव के साथ साथ अन्य भी जीव है, जैसे गाय भैंस बहुत अधिक संख्या में होते हैं, बकरी, हिरन, उसके बाद से खरगोश बहुत अधिक संख्या में ये रहते हैं। उसी प्रकार से गेहूं, तो ये जो पौधे हैं, अन्य पौधे और जंतु, ये अलग-अलग समष्टियां हैं, एक अलग-अलग अपन में अपने में एक समष्टियां हैं और यही समष्टियों का समूह कहलाता है समुदाय यानी कि कम्युनिटी। खैर ये आगे का टॉपिक है, आगे इसके बारे में और डिटेल में बताएंगे, लेकिन अभी हम यहाँ पे हैं समष्टि पे। तो समझिए समष्टि के बारे में। तो समष्टि है क्या, तो किसी एक जाति के सदस्यों का समूह ही कहलाता है समष्टि। और उस जाति के सदस्य आपस में संकरण करते हैं, आपस में उनमें प्रतिस्पर्धा होती है, भोजन के लिए, आवास के लिए, अन्य वस्तुओं के लिए उनमें स्पर्धा होती है और इसके कारण उसकी संख्या में होता है परिवर्तन, उसकी आपसी संबंधों की संख्या में होता है परिवर्तन, यानी कि समष्टि की संख्या में होता है परिवर्तन। और ये परिवर्तन कई तरह से हो सकते हैं, वही समष्टि की विशेषताएं हैं। तो दो तरह से मेनली इसमें परिवर्तन होता है, जैसे कि जन्म दर। सबसे पहला हम इसमें जानेंगे क्या चीज़, तो जन्म दर।
जन्म दर यानी कि बर्थ रेट, बर्थ रेट। हाँ, तो बर्थ रेट से क्या होता है, तो किसी भी समष्टि की संख्या में वृद्धि होती है। अब ये कैसे वृद्धि हो गया, जैसे कि तालाब में मान लेते हैं कि 20 पौधे हैं, तालाब में कमल के 20 पौधे हैं, कमल के 20 पौधे हैं और 8 नए पौधे आ जाते हैं, ठीक है, 8 नए पौधे आ जाते हैं। तो तालाब में कमल के कितने पौधे हैं, तो 20 पौधे हैं और 8 नए पौधे आ गए। कितने पौधे आ गए, तो 8 नए पौधे। इसका मतलब है कि मान लेते हैं कि 2019 में 20 कमल के पौधे थे और 8 नए आ गए, तो कितनी संख्या आ हो गई, 28। यानी कि 2020 में इसकी संख्या कितनी हो गई, 28 हो गया। अब इसका हम बर्थ रेट निकालते हैं, जन्म दर निकालते हैं, यानी कि बर्थ रेट बराबर हो जाएगा क्या चीज़, जितने नए जन्म लिए हैं उसकी संख्या और बटे में पहले जो संख्या थी वो 20, इजकल टू हो जाएगा 0.4। यानी कि इस कमल के पौधे का जन्म दर कितना हुआ, तो 0.4 हुआ। मतलब कि 0.4 संतति प्रति वर्ष के हिसाब से क्या हो रही है, वृद्धि कर रही है। इस समष्टि में, कमल की समष्टि में 0.4% नए कमल प्रत्येक वर्ष क्या हो रहे हैं, वृद्धि कर रहे हैं। इसकी जन्म दर क्या है, 0.4 है। जन्म दर का मतलब यही है कि एक निश्चित समय में किसी भी आबादी में, किसी भी जीव की आबादी में क्या हो, वृद्धि हो, यानी कि नए जीव जन्म ले, तो वही क्या है, जन्म दर है। जैसे कि यहाँ पे हमने कमल के पौधे का निकाला जन्म दर। आगे बढ़ते हैं और दूसरा जानते हैं इसका विशेषता, वो है क्या चीज़, तो मृत्यु दर। मृत्यु दर यानी कि इसे बोला जाएगा डेथ रेट। डेथ रेट समझना है, डेथ रेट है क्या, तो यही नहीं है कि केवल जन्म ही होगा जीवों का, उसमें से जीव मृत्यु भी होंगे, उनके मरेंगे भी। जैसे कि फल मक्खी, जैसे कि फल मक्खी, तो मान लेते हैं कि फल मक्खी क्या है, तो उसकी संख्या है 40। फल मक्खी की संख्या है किसी हफ्ते में 40, ठीक है, एक सप्ताह में, एक सप्ताह में। और इसमें से 40 में से 4 मक्खी क्या हो गई, एक सप्ताह में मर गई, तो कितना बच गया, 36। कितना बच गया, तो 36। तो इसका हम डेथ रेट यदि निकालें, डेथ रेट, तो क्या हो जाएगा, तो फोर अपान फोर्टी यही होगा ना, इसका डेथ रेट हो जाएगा फोर अपान फोर्टी, यानी कि जीरो पॉइंट वन। मतलब क्या, तो प्रति सप्ताह जो फल मक्खी है वह इतनी दर से क्या हो रही है, मर रही है, यानी कि उसकी समष्टि में इतने दर से आ रही है कमी। ठीक है, तो यही है जन्म दर और मृत्यु दर। यदि जन्म दर और मृत्यु दर से क्या होता है, तो किसी भी समष्टि की संख्या में वृद्धि या कमी होता है, यानी कि समष्टि की सदस्यों की संख्या में परिवर्तन होता है। तो इससे उसकी सदस्यों में या तो कमी होगी या तो वृद्धि होगी। यही चीज़ इस व्यष्टि में नहीं होता है, समष्टि में होता है लेकिन व्यष्टि में नहीं होता है, यानी कि यहीं से क्या है, व्यष्टि भिन्न है। व्यष्टि में केवल एक ही बात होगी तो उसकी संख्या में वृद्धि या कमी की बात ही नहीं है। मृत्यु होगा और जन्म होगा तो क्या हो जाएगा, सदस्यों की संख्या बढ़ेगी। जब सदस्यों की संख्या बढ़ेगी तो उसे समष्टि कहा जाएगा, न कि व्यष्टि कहा जाएगा। ठीक है, इतनी बातें समझ लिए। अब जो है आप हेडिंग बनाइएगा, ये समष्टि, और इसमें लिखना है, लिखिएगा, अधिकांश जीव सीमित भौगोलिक क्षेत्र में समूह में पाए जाते हैं जो एक समान संसाधनों का उपयोग करते हैं अथवा उनके लिए स्पर्धा करते हैं तथा संकरण करते हैं। इस प्रकार वे समष्टि की रचना करते हैं, यानी कि संकरण करके अपने सदस्य बढ़ाएंगे और सदस्यों की संख्या अधिक होगी तो उसे ही समष्टि कहते हैं। ठीक है, आगे लिखना है, समष्टि में कुछ ऐसे गुण होते हैं जो व्यष्टि में नहीं होते हैं। व्यष्टि जन्मता है और मरता है, लेकिन समष्टि में जन्म दरें और मृत्यु दरें होती है। समष्टि में इन दरों को क्रमशः प्रति व्यक्ति जन्म दर और मृत्यु दर कहते हैं। इसलिए दर को समष्टि के सदस्यों के संबंधों में संख्या में परिवर्तन यानी कि वृद्धि या ह्रास के रूप में प्रकट किया जाता है। उदाहरण के लिए किसी तालाब में पिछले साल कमल के 20 पौधे थे और जनन द्वारा 8 नए पौधे हो जाते हैं, जिससे वर्तमान में कमल की समष्टि 28 हो जाती है। तो हम जन्म दर को आठ बटे में बीस बराबर जीरो पॉइंट फोर संतति प्रति कमल प्रति वर्ष के हिसाब से परिकलन करते हैं। अगर प्रयोगशाला समष्टि में 40 फल मक्खियों में से 4 व्यष्टि किसी विशिष्टीकृत समय अंतराल में मान लेते हैं एक सप्ताह में मर जाते हैं, तो उस समय के दौरान समष्टि के मृत्यु चार बटे में चालीस बराबर जीरो दशमलव एक व्यष्टि प्रति फल मक्खी प्रति सप्ताह कहलाएगी।
ठीक है, अब हम आगे बढ़ेंगे और जानेंगे समष्टि में लिंग अनुपात एवं आयु पिरामिड, यानी कि समष्टि में लिंग अनुपात होता है और आयु पिरामिड भी होता है। ये चीज़ हम जानते हैं, ये क्या है, लिंग अनुपात और आयु पिरामिड। समष्टि में लिंग अनुपात एवं समष्टि में लिंग अनुपात एवं आयु पिरामिड, मतलब कि किसी भी समष्टि में लिंग अनुपात होता है और उसके आयु का अपना पिरामिड होता है। लिंग अनुपात का मतलब होता है नर और मादा का अनुपात। कोई भी एक समष्टि है उसमें नर और मादा होगा और नर और मादा के अनुपात को ही बोला जाता है लिंग अनुपात। व्यष्टि या तो नर हो सकता है या मादा हो सकता है, लेकिन समष्टि में बहुत सारे ऐसे सदस्य होंगे जो समान लिंग अनुपात के होते हैं। तो किसी दिए गए समय में समष्टि भिन्न आयु वाले व्यष्टियों से मिलकर बनती है। मतलब कि कोई भी समष्टि है वो अलग-अलग आयु वाले व्यक्तियों से मिलकर के बनती है। यदि समष्टि के लिए आयु वितरण आलेखित किया जाता है तो बनने वाली संरचना आयु पिरामिड कहलाती है। मतलब कि कोई भी समष्टि के लिए आयु के द्वारा यदि हम उसे वितरण करते हैं, एक समष्टि में बहुत सारे सदस्य होते हैं जैसे कि अभी हमने बताया, और उन सभी सदस्यों को यदि हम आयु में वितरण करते हैं तो जो संरचना बनेगी उसे ही कहा जाता है आयु पिरामिड। तो मानव के लिए यानी कि मानव समष्टि के लिए आयु पिरामिड मुख्य रूप से नर और स्त्रियों को की आयु को संयुक्त करके आरेखित किया जाता है। यानी कि नर और स्त्रियों की जो आयु है उसी को संयुक्त करके आरेखित किया जाता है मानव की समष्टि के लिए, मानव की समष्टि की आयु का पिरामिड बनाने के लिए। पिरामिड का आकार और समष्टि की स्थिति मुख्य रूप से क्या चीज़ प्रतिबिंबित करता है, तो एक है कि क्या समय बढ़ रहा है, दूसरी बात कि स्थिर है, तीसरी बात क्या तो घट रहा है। यानी कि समय बढ़ रहा है या स्थिर है या घट रहा है, ये निश्चित करता है उसकी क्या करने के लिए, आयु पिरामिड को दिखाने के लिए। तो हेडिंग बना लेना है, समष्टि में लिंग अनुपात एवं आयु पिरामिड, और इसमें लिखना है समष्टि का दूसरा विशिष्ट गुण लिंग अनुपात यानी कि नर एवं मादा अनुपात है। व्यष्टि या तो नर है या मादा है, परंतु समष्टि का लिंग अनुपात होता है। किसी दिए गए समय में समष्टि भिन्न आयु वाले व्यष्टियों से मिलकर बनती है। अगर समष्टि के लिए आयु विवरण आलेखित किया जाता है तो बनने वाली संरचना आयु पिरामिड कहलाती है। मानव समष्टि के लिए आयु पिरामिड आमतौर पर नर और स्त्रियों का आयु वितरण संयुक्त आरेख का आरेख को दर्शाता है। पिरामिड का आकार समष्टि की स्थिति प्रतिबिंबित करता है। फर्स्ट, क्या यह बढ़ रहा है? सेकंड, स्थिर है। थर्ड, घट रहा है। यही चीज उसे प्रतिबिंबित करता है। अब आयु पिरामिड को तीन भागों में बांटा गया है, यानी कि आयु पिरामिड तीन प्रकार के होते हैं। आयु पिरामिड तीन प्रकार के होते हैं। ये आयु पिरामिड होते हैं कितने प्रकार के? तीन प्रकार के। तो समष्टि में लिंगानुपात होता है एवं उसमें आयु पिरामिड देखने को मिलता है। तो आयु पिरामिड या लिंगानुपात क्या होता है? तो कहने का मतलब है कि कोई भी समष्टि है तो उसमें नर और मादा होगा, और नर और मादा के अनुपात को ही लिंगानुपात कहा, कहा जाता है, और समष्टि में लिंगानुपात होता है। दूसरी बात कि उस समष्टि में जो नर और मादा है अलग-अलग आयु के होते हैं, और उस अलग-अलग आयु को आलेखित करना क्या कहलाता है? पिरामिड कहलाता है, आयु पिरामिड कहलाता है। और यही आयु पिरामिड तीन प्रकार का होता है। कितने प्रकार का? तो तीन प्रकार का। वही चीज हमने दिखाया, आयु पिरामिड तीन प्रकार का होता है, जिसमें पहला आता है चौड़े आधार का या त्रिभुजाकार पिरामिड। पहला क्या चीज? तो चौड़े आधार का या त्रिभुजाकार पिरामिड, यानी कि ये कैसा पिरामिड है? ट्राइएंगुलर, ट्राइएंगुलर पिरामिड। तो ये कैसा पिरामिड है इसके बारे में हम समझ लेते हैं। सबसे पहले हम इसे बना लेते हैं।
ये वाला जो एरिया है ये है प्री रिप्रोडक्टिव, ये है प्री रिप्रोडक्टिव। ये वाला एरिया जो है रिप्रोडक्टिव है और ये वाला जो एरिया है पोस्ट रिप्रोडक्टिव है। अभी हम इसका हिंदी लिखते हैं। पोस्ट रिप्रोडक्टिव का मतलब है पश्च जननी, पश्च जननी, और रिप्रोडक्टिव का मतलब होगा केवल जननी, और इसका मतलब हो जाएगा पूर्व जननी, पूर्व जननी। तो ये जानना है यहाँ पे पूर्व जननी है क्या, तो जनन से पहले का समय, जीवों के जनन से पहले का समय बोला जाता है पूर्व जननी, और जो जनन का समय होता है, जिस समय जीव जनन करते हैं उसे बोला जाता है जननी। और पश्च जननी का क्या मतलब है, तो अब जनन के पार का समय, मतलब कि जनन के बाद का समय या वृद्धावस्था यानी वृद्धा का समय कह सकते हैं। यह क्या चीज़, तो पश्च जननी। अब यहाँ पे समझना है चौड़े आधार का या त्रिभुजाकार पिरामिड इसे क्यों कहा जाता है, तो वह पिरामिड जिसमें पूर्व जननी यानी कि प्री रिप्रोडक्टिव की संख्या जननी से यानी कि रिप्रोडक्टिव से अधिक है, इसका मतलब है कि जन्म दर अधिक है, और जब जन्म दर अधिक होगा तो समष्टि वृद्धि करेगी, सम-, समष्टि क्या होगी, वृद्धिशील होगी। यानी कि यहाँ पे जो पूर्व जननी है उसकी संख्या जननी से अधिक है, यानी कि जन्म दर अधिक है, और इस स्थिति में समष्टि वृद्धि करेगी। यानी कि ये जो पिरामिड दिखा रहा है समष्टि के वृद्धि करने को दिखा रहा है, यानी कि समष्टि क्या है, वृद्धिशील है, वृद्धिशील को यह प्रदर्शित कर रहा है। इसका मतलब है कि एक्सपेंडिंग फॉर्म में है। किस फॉर्म में है, तो एक्सपेंडिंग फॉर्म में है, यानी कि समष्टि क्या कर रही है, यहाँ पे वृद्धि कर रही है। ठीक, तो इतनी बातें आप समझ लिए। क्या, चौड़े आधार का या त्रिभुजाकार पिरामिड, और इसमें लिखना है, हेडिंग बना लेना है क्या चीज़, तो आयु पिरामिड निम्नलिखित तीन प्रकार के होते हैं, जिसमें पहला हेडिंग हो जाएगा चौड़े आधार का या त्रिभुजाकार पिरामिड। इसमें लिखना है इसमें पूर्व प्रजननी सदस्यों की संख्या अधिक होती है, प्रजननी सदस्यों की संख्या मध्यम अनुपात में पाई जाती है। यह पिरामिड वृद्धिशील को प्रदर्शित करता है क्योंकि जन्म दर अधिक होती है। यहाँ पे क्या है, तो जन्म दर अधिक है, इसलिए वृद्धिशील को प्रदर्शित करता है। ठीक है, दूसरे जानते हैं क्या चीज, तो घंटी के आकृति का पिरामिड।
दूसरा चौड़े आधार का या त्रिभुजाकार तक का तो हो गया, दूसरा हो जाएगा घंटी के आकार का पिरामिड, यानी कि बेल शेप्ड पिरामिड। समझना है ये बेल शेप्ड पिरामिड है क्या। तो सबसे पहले इसके बारे में हम बना लेते हैं। ये क्या है, तो ये है प्री रिप्रोडक्टिव, ये है रिप्रोडक्टिव, ये है पोस्ट रिप्रोडक्टिव। तो यहाँ पे क्या है, तो यहाँ पे प्री रिप्रोडक्टिव और रिप्रोडक्टिव ये लगभग में समान है, एक समान है। इसका मतलब है कि जन्म दर क्या है, तो रिप्रोडक्टिव के समान है। और ऐसी स्थिति में समष्टि की वृद्धि लगभग शून्य होती है। समष्टि की वृद्धि दर क्या होती है, तो शून्य होती है। समष्टि स्थिर हो जाती है, क्या स्टेबल हो जाती है, स्टेबल हो जाती है समष्टि। इसकी वृद्धि दर क्या हो जाती है, तो स्थिर हो जाती है या शून्य हो जाती है। तो हेडिंग बना लेना है घंटी के आकार का पिरामिड दूसरा, और इसमें लिखना है इसमें पूर्वजननी सदस्यों की संख्या प्रजननी सदस्यों से कुछ ही अधिक है, पश्च प्रजननी सदस्यों की संख्या अपेक्षाकृत कम है। यह एक परिपक्व धीमी गति से वृद्धि करने वाला स्थिर पिरामिड को प्रदर्शित करता है। इसमें वृद्धि दर लगभग शून्य होती है। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं और तीसरा जाना जाए जो होगा कुंभाकार पिरामिड। दो हो गया, तीसरा देखते हैं कुंभाकार पिरामिड। कुंभाकार पिरामिड यानी कि शेप्ड पिरामिड।
कुंभाकार शेप्ड पिरामिड है क्या, यानी कि अर्न शेप्ड पिरामिड, इसे जानते हैं। तो सबसे पहले इसका हम फिगर बनाएंगे। सबसे पहले हम इसका क्या करेंगे तो फिगर बनाएंगे। यहाँ पे ये वाला जो एरिया है वो है प्री रिप्रोडक्टिव, ये वाला एरिया जो है रिप्रोडक्टिव है और ये वाला post reproductive. Pre reproductive, reproductive और पोस्ट रिप्रोडक्टिव। तो यहाँ पे देखने को मिल रहा है कि क्या है तो प्री रिप्रोडक्टिव रिप्रोडक्टिव से कम है, यानी कि जन्म दर यहाँ पे, अ, रिप्रोडक्टिव यानी कि जननी से क्या है तो कम है, जन्म दर प्रजननी से क्या है तो कम है। इसका मतलब ये है कि समष्टि में वृद्धि ऋणात्मक होगी, यानी कि समष्टि कम होगा। समष्टि में क्या है तो ये दोनों प्री रिप्रोडक्टिव और पोस्ट रिप्रोडक्टिव रिप्रोडक्टिव से कम है। इसका मतलब है कि समष्टि में वृद्धि नहीं होगी, समष्टि में वृद्धि ऋणात्मक होगी या कम होगी। तो ये दिखा रहा है ये क्या क्या है तो ये डिक्लिनिंग है, डिक्लिनिंग। तो यहाँ पे क्या हो रहा है तो समष्टि में कमी आ रही है, वृद्धि नहीं हो रहा है। तो ये हेडिंग बना लेना है कुंभाकार पिरामिड, और इसमें लिखना है इसमें पूर्वजननी सदस्यों की संख्या बहुत कम होती है, प्रजननी सदस्यों की संख्या पूर्व एवं पश्च दोनों प्रजननी की तुलना में अधिक होती है। इस प्रकार की समष्टि वृद्धि ऋणात्मक वृद्धि को प्रदर्शित करती है। इस प्रकार की समष्टि वृद्धि ऋणात्मक वृद्धि को दर्शाती है, यानी कि डिस्क्लीनिंग पिरामिड को प्रदर्शित करती है। ठीक है, आगे अब हम जानेंगे समष्टि का आकार क्या होता है, समष्टि का आकार क्या होता है, इसके बारे में। चलिए जान लेते हैं समष्टि का समष्टि का आकार या घनत्व। समष्टि का आकार या समष्टि का घनत्व क्या है? तो एक इकाई क्षेत्र या स्थान पर दिए गए समय में उपस्थित समष्टि की जो संख्या होती है उसे ही बोला जाता है क्या? तो समष्टि का घनत्व या समष्टि का आकार। इसका मतलब क्या कि ये इतना स्थान है और दिए गए समय में जितने इसमें समष्टि है, मान लीजिए मानव ही है, जितने मानव है इसमें, जितने क्या है तो मानव है, तो इसी की संख्या को बोला जाता है समष्टि का आकार या घनत्व। समष्टि का आकार या घनत्व बढ़ता भी है और कम भी होता है। तो हेडिंग बना लीजिएगा समष्टि का आकार या घनत्व, और इसमें लिखना है समष्टि का आकार या घनत्व व्यष्टि की वह संख्या है जो इकाई क्षेत्र या स्थान पर दिए गए समय में उपस्थित रहती है। ठीक है, तो यहाँ पे समष्टि का आकार या घनत्व के बारे में हमने जान लिया। इसका मतलब होता है कि इकाई क्षेत्र में जिस समय पर जितने समष्टि की संख्या होती है और उसी को बोला जाता है समष्टि का घनत्व या समष्टि का आकार। अब हम जानेंगे समष्टि वृद्धि यानी कि Population ग्रोथ। ये देख लेते हैं समष्टि वृद्धि। समष्टि वृद्धि यानी कि Population ग्रोथ। Population ग्रोथ है क्या ये जानते हैं। तो किसी जाति के लिए समष्टि का आकार निश्चित नहीं होता है, वह समय समय पर बदलता रहता है। कोई भी जाति है उसकी समष्टि का आकार निश्चित नहीं है, उसकी संख्या में वृद्धि या कमी होती रहती है, जो विभिन्न प्रकार के कारकों पर निर्भर करती है, जैसे कि आहार की उपलब्धता, परभक्षण दाब, मौसमी परिस्थितियाँ, इन सब कारकों पर निर्भर करता है। कोई भी समष्टि का आकार हो एक जैसा नहीं रहता है, परिवर्तित होता रहता है और यह परिवर्तन उसके कारकों पर निर्भर करता है। समय समय पर ये कारक परिवर्तित होते रहते हैं, जैसे आहार उपलब्धता, परभक्षण दाब या मौसमी परिवर्तन यानी कि मौसमी परिस्थितियाँ, ये सभी क्या करते हैं, समष्टि की संख्या में, समष्टि के आकार में परिवर्तन करते हैं, यानी कि समष्टि का आकार निश्चित नहीं होता है। तो दी गई अवधि के दौरान दिए गए आवास में समष्टि का घनत्व चार मूल कारणों से घटता है और बढ़ता है। चार मूल प्रक्रम है, इसी से वो घटता है और बढ़ता है। ये चार मूल प्रक्रम है क्या, प्रोसेस है क्या?
तो इन चार कारणों में से दो जो है जन्म दर और अप्रवासन, आप्रवासन, जन्म दर और आप्रवासन, इससे समष्टि का घनत्व बढ़ता है। और दो जो कारण है वो है मृत्यु दर और उत्प्रवासन, इसके कारण समष्टि घटती है, समष्टि का जो घनत्व है वह घटता है। तो ये चार कारण है, कौन? जन्म दर और मृत्यु दर और अप्रवासन और उत्प्रवासन। तो सबसे पहले हम जन्म दर के बारे में जान लेते हैं, उसके बाद से मृत्यु दर, उसके बाद से अप्रवासन उत्प्रवासन के बारे में हम जानेंगे। तो जन्म दर सबसे पहले हमने अभी बताया भी जन्म दर के बारे में। जन्म दर का मतलब है कि बर्थ रेट, बर्थ रेट ये है क्या, इसे हम जान लेते हैं। तो जन्म दर का मतलब होता है कि जन्मी उस संख्या से है जो दी गई अवधि के दौरान आरंभिक घनत्व में जुड़ती है। मतलब कि प्रारंभ में जो घनत्व होता है उसमें आकर के क्या होती है तो जुड़ती है, उसे ही जन्म दर कहा जाता है। जैसे कि हमने अभी एग्जाम्पल बताया कि आरंभिक संख्या, जैसे कि बकरी है, बकरी की आरंभिक संख्या कितना है तो 100 है, बकरी की आरंभिक संख्या 100 है और इसमें 10 की वृद्धि हो गया। कितनी की वृद्धि हो गया तो 10 की वृद्धि हो गया। अब ये संख्या इसमें क्या हो जाएगी तो जुड़ जाएगी, तो ये संख्या कितना हो जाएगा 110। तो क्या हो गया, इस बकरी की संख्या में हो गई वृद्धि। तो आरंभिक संख्या में जो जितनी मात्रा आकर के जुड़ती है वही कहलाता है जन्म दर। अब इसका जन्म दर निकालेंगे, बर्थ रेट, तो हो जाएगा जो वृद्धि की हुई संख्या है उससे भाग दे देते हैं 100 से, जो आरंभिक संख्या है उससे, तो ये मान निकल करके आ जाएगा 0.1, यानी कि इसका जन्म दर कितना है 0.1 है। तो जन्म दर का मतलब यही होता है कि जो आरंभिक संख्या होती है उस समष्टि की, उसमें जो वृद्धि हो रही है, जैसे कि 0.1 की वृद्धि हो रही है, तो वही क्या है, बर्थ रेट है, यानी कि जन्म दर है। ठीक है, दूसरा है मृत्यु दर। पहला है समष्टि की वृद्धि जो है, वृद्धि प्रभावित होती है, समष्टि का आकार चार कारणों से प्रभावित होता है, जिसमें पहला है जन्म दर। तो क्या हुआ, यहाँ से समष्टि का आकार या घनत्व में वृद्धि होगा, किससे, जन्म दर से। दूसरा आता है मृत्यु दर, मृत्यु दर यानी कि डेथ रेट, डेथ रेट।
तो जो भी आरंभिक स्थिति होता है किसी भी समष्टि का, आरंभिक संख्या किसी भी, तो आरंभिक संख्या में यदि कमी आ जाए, कमी कैसे आएगा? तो उसमें से समष्टि के कुछ सदस्यों की मृत्यु हो जाएगी। यानी कि क्या मतलब, तो जब आरंभिक सदस्यों की संख्या में कुछ सदस्य मृत्यु हो गई उनकी, तो जिससे क्या होगा, उनकी संख्या में कमी हो जाएगी और उसे ही बोला जाता है क्या चीज़, तो मृत्यु दर। जैसे कि बकरी है और बकरी की आरंभिक संख्या है कितनी, हंड्रेड, सौ है, और इसमें से पाँच बकरी क्या हो गई, तो मर गई, पाँच बकरी की मृत्यु हो गई, बचा कितना, नाइन्टी फाइव। क्या हो रहा है, कमी, यानी कि घनत्व तो यहाँ पे क्या होगा, तो कम होगा। यानी कि इसका डेथ रेट निकाला जाए तो आ जाएगा कितना, तो फाइव अपान हंड्रेड, तो क्या हो जाएगा ये जीरो पॉइंट जीरो फाइव, यानी कि जीरो पॉइंट जीरो फाइव की रेट से ये क्या हो रही है, इनकी मृत्यु हो रही है, यानी कि इनमें कमी हो रही है, इनका घनत्व तो क्या हो रहा है, तो कम हो रहा है। ठीक है, तो हेडिंग बनाइएगा जन्म दर और इसमें लिखना है जन्म दर से मतलब समष्टि में जन्मी उस संख्या से है जो दी गई अवधि के दौरान आरंभिक घनत्व में जुड़ती है। दूसरा हेडिंग डालिएगा मृत्यु दर और इसमें लिखना है यह दी गई अवधि में समष्टि में होने वाली मौतों की संख्या है। जैसे कि, जैसे कि इतनी मृत्यु हो गई है और इतनी क्या हो गई है, तो मृत्यु हो गई तो इतनी ही बचेंगी। अब हम जानेंगे अगला जो कारण होगा जिसके कारण समष्टि का आकार बढ़ता है या घटता है, वो है आप्रवासन यानी कि इमिग्रेशन। तीसरा, तीसरा हो जाएगा आप्रवासन, थर्ड। आप्रवासन, इसका मतलब होता है इम माइग्रेशन। इमाइग्रेशन इमाइग्रेशन का क्या मतलब है, तो आप्रवासन का क्या मतलब होता है? आप्रवासन यानी कि इमाइग्रेशन, इसका मतलब क्या होता है? इमिमाइग्रेशन इसका मतलब क्या होता है? तो कोई समष्टि की संख्या है, यहाँ पे ये है मानव की समष्टि, ये है मानव की समष्टि, इतनी समष्टि है मानव की, ठीक। कहीं से बाहर से कुछ और समष्टि मानव की आ गई, जैसे कि इतनी संख्या थी, पांच और आ गई, ये पांच और आ गई, तो क्या हो गया, पहले जो समष्टि थी उसमें इतनी की हो गई है वृद्धि। मतलब कि अप्रवासन से भी समष्टि के आकार में या उसके घनत्व में होती है वृद्धि। अप्रवासन का मतलब होता है कि किसी भी समष्टि में बाहर से उसी समष्टि के और सदस्य आकर के जुड़ जाते हैं, तो इसी को बोला जाता है अप्रवासन। मतलब कि इस दौरान ये क्या करते हैं, कहीं और से ये आकर के इनके आवास में जुड़ जाते हैं। जैसे कि यहाँ पे है महाराष्ट्र, ठीक है ना, महाराष्ट्र, तो महाराष्ट्र की अपनी समष्टि होगी लोगों की। अब यूपी से कुछ लोग यहाँ पे चले गए तो क्या होगा, यहाँ की समष्टि में वृद्धि हो जाएगी। जैसे यूपी से यहाँ पे कुछ सदस्य चले गए, उसी प्रकार से यूपी है, महाराष्ट्र से कुछ सदस्य आ गए। यहाँ पे पहले जो समष्टि थी वो सामान्य थी और महाराष्ट्र से कुछ सदस्य यहाँ पे आ गए, तो क्या होगा, यूपी की समष्टि में वृद्धि हो जाएगी। और इसी को बोला जाता है अप्रवासन, यानी कि इमाइग्रेशन। अप्रवासन का मतलब यही है कि किसी भी समष्टि के आवास में बाहर से उसी समष्टि का कोई और अन्य सदस्य आ जाते हैं और इससे क्या हो जाता है, समष्टि की आकार या घनत्व में वृद्धि हो जाती है। ठीक है, आगे दूसरा जो होगा वो है उत्प्रवासन। इसमें का चौथा उत्प्रवासन। उत्प्रवासन इसका मतलब होता है इमिमाइग्रेशन, इमिग्रेशन, इमाइग्रेशन, इसका मतलब होता है इमाइग्रेशन। क्या मतलब है उत्प्रवासन का, यानी कि इमाइग्रेशन का? तो यदि समष्टि में से कोई सदस्य चले जाए, यदि निश्चित आवास में एक समष्टि है और उसमें से कुछ सदस्य उस आवास को छोड़ करके चले जाते हैं और चले जाएंगे तो होगी कमी, समष्टि में होगी क्या चीज़, तो कमी। जैसे कि इतने सदस्य हैं पूरे मानव में, इसमें से इतने सदस्य निकल करके चले गए दूसरे स्थान पे, दो सदस्य निकल करके कहाँ चले गए, किसी दूसरे स्थान पे चले गए, तो क्या हो रहा है, यहाँ पे समष्टि में कमी आ रही है, यानी कि निश्चित आवास में से कुछ सदस्य छोड़ करके चले गए हैं, यानी कि उसकी समष्टि में क्या हो गई, कमी आ गई, सदस्यों की संख्या में कमी आ गई, यानी कि आकार या घनत्व कम हो गया। ठीक है, तो हेडिंग बनाना है तीसरा आप्रवासन, यानी कि इमिमाइग्रेशन। इसमें लिखना है यह उसी जाति के व्यष्टियों की वह संख्या है जो दी गई समय अवधि के दौरान आवास में कहीं और से आ गए हैं। उसके बाद से उत्प्रवासन में लिखना है, उत्प्रवासन में लिखना है यह समष्टि के व्यष्टियों की वह संख्या है जो दी गई समय अवधि के दौरान आवास छोड़ करके कहीं चले गए। इसी को हम ग्राफ के द्वारा दिखाएंगे। ठीक है, तो ये चीज़ हम यहाँ पे मिटा रहे हैं और समष्टि वृद्धि को हम यहाँ पे आवास, अ, ग्राफ के द्वारा दिखाएंगे। चलिए यहाँ पे है Population. Population यानी कि समष्टि। ये क्या है तो Population है यानी कि समष्टि है। अब क्या है तो इधर की ओर, इधर लिखते हैं क्या चीज तो death rate, death rate, death rate में क्या होगा, ये कमी होगा यानी कि ये माइनस चिन्ह में होगा। इधर की ओर लिखते हैं क्या चीज तो बर्थ रेट, बर्थ रेट, इससे क्या होगा, समष्टि में वृद्धि होगी। ठीक, इधर लिखते हैं इमिमाइग्रेशन, इमाइग्रेशन, इमाइग्रेशन का मतलब है कि क्या चीज तो आ, आप्रवासन, और ये भी क्या होगा, पॉजिटिव होगा, बढ़ेगा। और यहाँ पे लिख लेते हैं क्या चीज तो इमाइग्रेशन, इसका मतलब है क्या चीज तो ये माइनस करेगा। क्या मतलब, जब बर्थ रेट की बात आए किसी समष्टि में या इमाइग्रेशन, इमिमाइग्रेशन की बात आए तो समष्टि में वृद्धि होगी, वही चीज दिखाया गया है, समष्टि के आकार में वृद्धि होगी। और यदि डेथ रेट की बात किया जाए या इमिग्रेशन की बात किया जाए तो क्या होगा, समष्टि की घनत्व या आकार में कमी आएगी। क्या मतलब कि इमाइग्रेशन का मतलब होता है आप्रवासन, कहीं से आकर के समष्टि में जुड़ जाते हैं तो वृद्धि होगा। बर्थ रेट का मतलब है कि जन्म दर, जन्म दर यदि जन्म ले लेते हैं तो समष्टि की संख्या में वृद्धि हो जाती है, यानी कि उसका घनत्व या आकार बढ़ जाता है। यदि यह डेथ रेट यानी कि मृत्यु दर, मृत्यु दर यदि समष्टि के सदस्य मर गए तो उसकी सदस्यों की संख्या में हो जाएगी कमी, यानी कि हो जाएगा क्या चीज, उसमें माइनस हो जाएंगे। उसी प्रकार से इमाइग्रेशन, इसका मतलब है कि उत्प्रवासन, और जब ये होगा तो उसके आकार में क्या हो जाएगी, कमी आ जाएगी। तो ये चीज़ है इसका ग्राफ, ये ग्राफ बना लीजिएगा और उसके बाद से हम और कुछ बातों को यहाँ पे समझेंगे। चलिए जानते हैं और कुछ बातों को। देखिए, यदि, यदि समय t पर समष्टि घनत्व n है तो समय t प्लस वन पर इसका घनत्व क्या होगा, ये जानना है। तो यदि समय, यदि समय t पर समष्टि घनत्व n है तो समय t प्लस वन पर समष्टि घनत्व क्या होगा, समष्टि घनत्व की बात यहाँ पे की रही है, किया जा रहा है, होगा, समष्टि घनत्व होगा। तो t समय पर समष्टि घनत्व n है तो समय t प्लस वन पर समष्टि घनत्व क्या होगा, समय t प्लस वन पर समष्टि घनत्व क्या होगा, यानी कि तो समष्टि घनत्व क्या होगा, तो इसके लिए हो जाएगा n t plus one equal n t plus plus I minus d plus E। तो समष्टि घनत्व क्या होगा, तो ये होगा समष्टि घनत्व t प्लस वन पर, तो t plus n t plus one is equal to n t plus b plus I minus d plus E, जहाँ पे b क्या है तो बर्थ रेट है, आई क्या है तो इमाइग्रेशन है, उसके बाद से यहाँ पे d क्या है तो डेथ रेट है, और ई क्या है तो इमिग्रेशन है, यानी कि ये बर्थ रेट जन्म दर है, ये क्या है तो ये है अप्रवासन है यानी कि इमाइग्रेशन है, डी क्या है तो डेथ रेट है यानी कि मृत्यु दर है, और ई क्या है तो इमिग्रेशन है यानी कि उत्प्रवासन है। क्या है तो उत्प्रवासन है। अब बात करेंगे हम जैव सूचकांक के बारे में। जैव सूचकांक है क्या, सबसे पहले इसको निकालना है कैसे, तो यहाँ पे आ, यदि दे दिया है ये बर्थ रेट घन, समष्टि घनत्व तो दे दिया है, बर्थ रेट भी दे दिया है और इमिग्रेशन ये सब दे दिया है, तो T plus one, N T plus one के मान को हम इस सूत्र से निकाल सकते हैं। ऐसे तो ये पूछता नहीं है, लेकिन जानना जरूरी है इस सूत्र के बारे में। तो इस पर एग्जाम्पल भी देख लेते हैं, क्योंकि कभी-कभी, आ, ये जानना जरूरी है, पूछता तो नहीं है लेकिन इसे जानना जरूरी है। तो यहाँ पे देखते हैं, ये जो है सामान्य है, मान लेते हैं कि हंड्रेड है, कितना है तो हंड्रेड है, और बर्थ रेट क्या है तो ट्वेंटी है, और ये टेन है, ठीक, और ये डेथ रेट फाइव है, और इमिग्रेशन भी क्या है तो फाइव है। तो ये हो जाएगा कितना, हंड्रेड और प्लस थर्टी और plus ten, minus ten, minus ten, इसका मतलब ये, ये हो जाएगा वन ट्वेंटी। तो ये मान हो जाएगा क्या चीज़, तो एन यानी कि समष्टि का घनत्व तो यहाँ पे आ जाएगा क्या चीज़, कितना तो ट्वेंटी। तो ये है घनत्व निकालने का सूत्र, समष्टि का घनत्व निकालने का सूत्र है ये, ठीक है। आगे हम जानेंगे जैव सूचकांक के बारे में। जैव सूचकांक, तो ये चीज़ आप नोट कर लीजिएगा और उसके बाद से जानेंगे जैव सूचकांक। चलिए देख लेते हैं जैव सूचकांक यानी कि विटल इंडेक्स, जैव सूचकांक, विटल इंडेक्स। जैव सूचकांक है क्या? तो इसमें जन्म दर और मृत्यु दर का प्रतिशत अनुपात मापा जाता है। किसके द्वारा? तो जैव सूचकांक के द्वारा। क्या चीज? तो जैव सूचकांक किसी भी समष्टि का इकाई समय में जन्म दर और मृत्यु दर को मापना क्या कहलाता है? सूचकांक, जैव सूचकांक कहलाता है। यानी कि vital index is equal to होता है B upon D into hundred, B upon D into hundred. यही किसका सूत्र है? तो जैव सूचकांक का सूत्र है। इसके लिए आपको तीन बातें याद रखनी होगी। सबसे पहली बात, यदि वी आई का मान 100 से अधिक हो, 100 से अधिक हो, इसका मतलब है कि समष्टि वृद्धि कर रही है। क्या कर रही है? समष्टि वृद्धि कर रही है, यानी कि समष्टि में वृद्धि हो रही है। और यदि यदि क्या हो, यदि वी आई का मान सौ से सौ के बराबर हो, यानी कि सौ ही हो, यदि वी आई का मान क्या हो तो सौ हो, तो क्या होगा, तो समष्टि में कोई परिवर्तन नहीं होगा। इसका मतलब है कि समष्टि में वृद्धि शून्य होगी, समष्टि में वृद्धि शून्य होगी, समष्टि में वृद्धि क्या होगी तो शून्य होगी। तीसरी बात याद करना है क्या चीज, तो यदि वी आई का मान क्या हो तो सौ से कम हो, सौ से कम हो तो समष्टि में ऋणात्मक वृद्धि होगी, समष्टि के मान में ऋणात्मक वृद्धि होगी। तो ये है जैव सूचकांक यानी कि विटल इंडेक्स। इसमें क्या है तो ये किसी भी समष्टि के एकांक समय में जन्म दर और मृत्यु दर के अनुपात को प्रदर्शित करता है। अब बात यहाँ पे जानते हैं, यदि कैसे ये यदि मान अधिक हो तो वृद्धि होगी वी आई का मान, तो यहाँ पे निकालते हैं यदि जन्म दर सौ है, जन्म दर क्या है तो सौ, यदि जन्म दर सौ है और मृत्यु दर, मृत्यु दर पचास है, तब देखते हैं ये वी आई का मान निकालते हैं, तो ये हो जाएगा hundred upon fifty into hundred, ये टू टाइम्स जाएगा is equal to two hundred. तो क्या हो रहा है यहाँ पे वृद्धि हो रहा है। पहले क्या था, जन्म दर इतना था और ये आ गया इतना, सौ से अधिक आ गया, तो यहाँ पे वी आई का मान सौ से अधिक आ गया, यानी कि ये क्या हो रहा है, समष्टि में वृद्धि हो रही है। यदि मान लेते हैं कि जन्म दर, जन्म दर सौ है और मृत्यु दर भी सौ है और इंटू हो जाएगा हंड्रेड, is equal to हो जाएगा हंड्रेड, तो यहाँ पे वी आई यानी कि विटल इंडेक्स का जो मान है वह हंड्रेड आया, यानी कि क्या हो रहा है, समष्टि में वृद्धि शून्य, समष्टि में वृद्धि क्या है तो शून्य। यदि हम निकालें क्या चीज़ तो विटल इंडेक्स, तो जन्म दर फिफ्टी है और ये हंड्रेड है, ये क्या है तो हंड्रेड है, इंटू हो जाएगा हंड्रेड, तो हंड्रेड से हंड्रेड कैंसिल, ये फिफ्टी हो जाएगा। तो क्या मतलब इसका विटल इंडेक्स फिफ्टी आया, हंड्रेड से कम आया, इसका मतलब ये है कि इसमें ऋणात्मक वृद्धि होगी, यानी कि समष्टि में कमी होगी। तो ये चीज़ है यहाँ पे, ठीक। तो हेडिंग बना लेना है ये जैव सूचकांक, और इसमें लिखना है, इसमें जन्म दर मृत्यु दर का प्रतिशत अनुपात एक इकाई समष्टि व एक इकाई समय में मापा जाता है। जैव सूचकांक का मान यदि 100 से अधिक होता है तो समष्टि वृद्धि कर रही है, यदि इससे कम होता है तो ऋणात्मक वृद्धि कर रही है, और यदि 100 के बराबर होता है तो उसमें शून्य वृद्धि हो रही है। ठीक है, तो इस वीडियो में हम इतना ही रहने देते हैं। अगले वीडियो में हम यहाँ से आगे के टॉपिक को क्लियर करेंगे। तो उम्मीद है कि आप लोगों को ये सारा चीज़ समझ में आया होगा। यदि समझ में आता है तो आप ज़रूर कमेंट के माध्यम से बताइए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thanks for watching. जुड़े रहिए Narayan Sir Classes के साथ।